हेलो इवरीवन, विलकम बैक तो माई यूटूब चैनल आज हम दिसकस करने वाले हैं जरनरल नालेज के बारे में जो की बीस्टी नर्सिंग इंटरेंस एक्जाम में पूछे जाएंगे कुश्चन जरनरल नालेज के तो आईए सिट्वर नेवी डे इज आपजरूड आन तो नेवी डे आपजरूड कप किया गया था तो इस कुश्चन का एंसर हो जाएगा ए नंबर ए नंबर हो गया इसका चार दिसंबर चार दिसंबर को नेवी डे आपजरूड किया गया था अब दूसरा कुश्चन है नेशनल सांग वंदे मात्रम वाच फ़र्ष्ट संगान तो जो फ़र्ष्ट नेशनल सांग था वंदे मात्रम उसको कब गाया गया था तो यह हो जाएगा 1896 सेशन आफ आइन सी इसका एंसर एक हो जाएगा ए नमबर अब उसके बाद आता है थर्ड कुश्चन सार्टर वर्जन आफ इंडियाज नेशनल एंथम है जे प्लेइंग टाइम जो सार्टर नेशनल एंथम को सार्टर टाइम था उसको कितने सेकेंड में गाया था तो इसका कुश्चन का एंसर हो जाएगा सी नमबर 20 सीकेंड अब आता है यह फिफ्ट कुश्चन टाइगर वाज एडाप्ट आज नेशनल एंइमल इन टाइगर को नेशनल एंइमल कब एडाप्ट किया गया था तो इसका हो जाएगा बी नमबर 1972 नवंबर नवंबर 1972 बी कुश्चन बी नमबर दा फास्ट आईपिएस ओमेन आफिसर वाज फास्ट ओमेन आफिसर काउन थी आप लोगों को पता ही हो गया यह सब तो इसका कुश्चन का एंसर हो जाएगा नमबर एक एक किरन बेदी थर्टीन नमबर कुश्चन नमबर है हूँ कंपोजड आवर नेशनल इंथम हमारे नेशनल इंथम को किस ने कंपोजड किया था तो इसका हो जाएगा ए नमबर रवींद्रनाथ टैगोर अब फूर्टीन नमबर कुश्चन है फिन दा नेशनल इंथम आफ इंडिया फस्ट सांग यानि नेशनल इंथम आफ इंडिया जो है उसको कप गाया गया था तो इसका एंसर होगा डी नमबर सेंचूरी किस नमबर ने तो इसका एंसर हो जाएगा डी नमबर यइंगेसट प्लियर सावरन बनाया था इन्होंने सेंचूरी या था संचिन तंदुल करते हैं कि दफास्ट न्यूक्लियर रियक्टर इन इंडिया तो सी हो जाएगा इसका एपसारा अब इसके बाद देखते हैं 90 नमबर देमांग फालोविंग नेशनल इंथम सांग तो नेशनल इंथम हो जाएगा इसमें वंदे मातरम ए नमबर अब इसके बाद देखेंगे हम 20 नमबर कुष्चन 20 नमबर दा लार्जेस्ट एंड दा ओल्डेस्ट मूसियम आफ इंडिया इस लोकेटेड इन इस्टेट यूनियन टेरिटोरी आफ तो इसका हो जाएगा वेस्ट बंगाल इसे नमबर